हाय गाइस, ये जो मेरे हाथ में है ना, it's a very very special thing. ये 14 इयर्स ओल्ड iPod classic है, सेवेंथ जेन। आज के टाइम पे अगर मैं इसको बेचने गया ना तो मेरे हिसाब से पचास हज़ार रुपये के आसपास बिकेगा ये। और जो भी बंदा टेक से प्यार करता है ना उसको पता होगा कि ये प्रोडक्ट जो है स्टीव जॉब्स के एरा का है। क्या स्टार्टिंग डेज थे यार Apple के ये, और ये बहुत स्पेशल है यार, मैं सब कुछ बताऊंगा इसके बारे में। स्टार्ट करने से पहले बता दूं, मेरा नाम है संचित, चैनल का नाम है techbar. ऐसी वीडियोस बनाता रहता हूँ, आप सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। Unboxing करने से पहले एक बार बॉक्स की क्वालिटी देखो। चौदह साल पहले Apple जो है इतना स्टाइलिश तरीके से लिखता था, यहाँ पर प्रोडक्ट बना हुआ है, यहाँ पर भी प्रोडक्ट बना हुआ है, और क्या पैकेजिंग है, आज भी ऐसी करता है यार Apple पैकेजिंग। सोचो फोर्टीन ईयर्स पहले कितना प्रीमियम होगा सब। और आप ये देख रहे हो यहाँ पर सर्कुलर है और इनफैक्ट बॉक्स के इधर भी सर्कुलर Design है। Attention to detail, typical Apple thing. तो चलो इस iPod को मैं निकाल के अभी के लिए साइड में रख देता हूँ। ये भी बहुत स्पेशल चीज़ है, बट मैं आपको बॉक्स कंटेंट दिखाता हूँ। अब क्योंकि ये मैंने पुराना खरीदा है तो यहाँ पर पैकेजिंग बहुत मतलब बुरी तरीके से हो रखी है। और उस टाइम पे मतलब फोर्टीन ईयर्स पहले ऐसे ईयरफोन्स Apple देता था बॉक्स के अंदर। और ये जो आप केबल देख रहे हो ना, ये केबल स्पेशल है क्योंकि ये थर्टी पिन चार्जर है। आईफोन में भी पहले यही लगता था जो पहले आईफोन होते थे, और वो iPod के अंदर भी था। अब ये आप जो देख रहे हो ना, ये डॉक्यूमेंटेशन है, और ये सबसे स्पेशल पार्ट है इस बॉक्स का क्योंकि ये एक्सीलेंट कंडीशन के अंदर है। आप देख रहे हो, ऐसा लग रहा है जैसे बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल भी पेपर जो है येलो नहीं हो रखा। और आप देखो Apple स्टिकर्स भी येलो नहीं हो रखे, ये फोर्टीन ईयर्स पुराने स्टिकर्स है। अब iPod मैं आपको दिखाता हूँ। फ्रंट से तो आप देख चुके हो यहाँ पर ये स्क्रीन है, बैक साइड में ये मेटल हमें देखने में मिलता है। खैर जो मेरी यूनिट है इसके ऊपर स्क्रैचेस तो बहुत आ गए हैं, बट यार उस टाइम पे इसमें ना एक अलग सी हैवीनेस और प्रीमियमनेस मेंटेन करना बहुत बड़ी बात रही होगी। इसकी ऊपर वाली साइड में जो है ये लॉक बटन है, ऐसे करने से अनलॉक हो जाता है, ये ऐसे करने से लॉक हो जाता है। और ये जो है हेडफोन जैक है। बैक साइड में मेंशन कर रखा है कि ये एक सौ बीस जीबी के साथ आता है और ये एक हार्ड ड्राइव है। इमेजिन करो गाइस, दो हज़ार आठ के अंदर एक सौ बीस जीबी कितनी बड़ी बात होती थी, वो भी इतने छोटे से प्रोडक्ट के अंदर। ये चीज़ बहुत कूल है और मैं इसको पता है यूज़ कर रहा थोड़ा बहुत, और इसकी हार्ड ड्राइव है ना हल्की सी स्पिन करती हुई सुनाई देती है। ये चीज़ भी बहुत फैसिनेटिंग थी मेरे लिए। इनफैक्ट आपको एक और बात बताता हूँ, Apple ने इसको एक तरीके से मल्टीपर्पज बनाया था उस टाइम के हिसाब से, क्योंकि इसकी Storage के हिसाब से बताऊं तो आप 25,000 फोटो स्टोर कर सकते थे, या फिर डेढ़ सौ घंटे की वीडियोस, या फिर तीस हजार गाने। अब इस iPod को ना फ्रंट से देखो, जो इसका सर्कुलर डायल है ना, ये इसको क्लिक व्हील बोला जाता है। और सबसे अमेजिंग बात आप देखना, मैं इसको जेस्चर्स के थ्रू कंट्रोल करूंगा। फोर्टीन ईयर्स पहले जेस्चर्स थे यार Apple के प्रोडक्ट में, और बहुत अच्छा वर्क कर रहा है ये आज भी। इसी पॉइंट से याद आया कि इसकी जो यूआई है, जो इसके अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम डला हुआ है, ये भी बड़ा स्मूथ है यार। मतलब मैं हैरान हूँ। देखो जैसे जेस्चर्स के थ्रू कंट्रोल कर रहा हूँ मैं, यहाँ पर वीडियोज में जाऊंगा या फिर बैक करूंगा मेन्यू बटन क्लिक करके, या फिर मैं यहाँ पर गेम्स में जा सकता हूँ। इनफैक्ट इसके अंदर गेम भी चलता है और बहुत अच्छा वर्क करता है, और वो भी जो है जेस्चर्स के थ्रू कंट्रोल हो जाता है। गेम में खेल रहा था, बहुत फैंटेस्टिक गेम प्ले मेरे लिए वो भी था। और आपको एक बात बताता हूँ कि अगर इसके अंदर कुछ भी डाटा इंपोर्ट करना है ना, तो ये थर्टी पिन वाला यहाँ पर केबल लगानी पड़ेगी, और आई के थ्रू इसके अंदर सब कुछ स्टोर होता था, नॉर्मली नहीं होता था। और इस iPod में जो फ्रंट में Display है ना, ये 2.5 इंच की है, इसका रेजोल्यूशन 320 बाई 240 है। I know अब ये स्क्रीन साइज सुनने में जो है बहुत छोटा लग रहा है, लेकिन 2008 में ना लोग मूवीज देखते थे इतने स्क्रीन साइज में। लेकिन ये बहुत एक्साइटिंग पार्ट है क्योंकि यहाँ पर म्यूजिक वीडियो पक्का लोग स्टोर करते होंगे और यहाँ पर कोई स्पीकर नहीं दिया है इस iPod के अंदर, तो आप सिर्फ हेडफोन जैक के थ्रू ही गाने सुन सकते हो। और यहाँ पर आउटपुट तो बहुत फैंटेस्टिक है हेडफोन जैक का। एक चीज आपने नोटिस करी कि यहाँ पर वॉल्यूम रॉकर्स नहीं है। अगर आपको जो है वॉल्यूम अप एंड डाउन करनी है तो जब भी गाना प्ले कर रहे होगे तो वहां पर जेस्चर्स के थ्रू अप एंड डाउन होगा। काफी कूल लगा यार ये। और जब मैं इस iPod को चला रहा था ना, मैंने चेक किया यहाँ पर एक Extras का टैब है, मैंने उसको खोला, उसके अंदर जो ना क्लॉक है, कैलेंडर, कॉन्टैक्ट्स, अलार्म भी है।
वैसे अलार्म तो बजा लेकिन आवाज बहुत कम थी।
बाकी यहाँ पर नोट्स का भी ऑप्शन है, आप खुद अपने नोट्स टाइप नहीं कर सकते इसके अंदर, बट आप जो हो अपने मैक वगैरह से ले सकते हो और देख सकते हो नोट्स को। और स्टॉप वॉच का भी ऑप्शन दे रखा है। I think उस टाइम पे मल्टीपर्पज फॉर श्योर रहा होगा। इसको यूज करने के बाद ना एक बात जरूर कहूंगा कि Apple का विजन बहुत अच्छा था यार। इतने सिंपल सी यूआई है यहाँ पर, अगर आपको वीडियोस देखनी है उसके लिए एक अलग टैब है, मतलब कुछ भी ना कॉम्प्लिकेटेड नहीं कर रखा, और वो आज तक चलता है Apple की डिवाइसेस के अंदर। तो ये ना अपने रूट से कहीं ना तो कोई स्टिक तो है आज तक। बाकी पता है 2008 में जो इसका प्राइस तेरह हज़ार रुपये के आसपास था, बहुत ह्यूज अमाउंट है यार ये, बट प्रोडक्ट जो है काफ़ी प्रीमियम बनाया है, चाहे फिर वो इसकी फिनिश हो या फिर Software का इतना ही ईजी होना। ऑनेस्टली इसको यूज़ करके मेरे को बहुत मज़ा आया है। I hope आपको भी मज़ा आया हो। इसी बात पे लाइक बटन पे क्लिक कर दो, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो सब्सक्राइब करके हमारे techbar army को ज्वाइन कर लो। हम लोग क्वालिटी में बिलीव रखते हैं। अगले मिलते हैं। Thanks for watching, bye bye guys.